कि लव आपको दस सेकंड बाद ये सीन करना है। आंखें खोल देने वाला सवाल पूछा है। चड्डी चड्डी उतारने की बात कर रहे हो, ऐसा कुछ कॉमिक डायलॉग था।
चलो दस सेकंड तो आपने सोच लिया होगा, कुछ करके दिखाओ।
जैसे अब एक चीज़ को मैं बीस सेकंड तक अगर बार बार दोहराऊंगा, नहीं यार मेरे साथ कुछ गलत हो रहा है, नहीं यार मेरे साथ कुछ गलत हो रहा है, अनंत मेरे साथ कुछ गलत हो रहा है यार, तो वो आपके अंदर आएगा।
हौसलों में पंख लगा आसमां उड़ जाने की ख्वाहिशें है आंखों में देश भर छा जाने की। उम्मीद है, उम्मीद है, उम्मीद है, उम्मीद है।
Inspiring Stories of Humans.
नमस्ते Luv sir,
नमस्ते Anant,
welcome to the podcast.
thank you, ऑल गुड, आप बताएं।
कैसे हैं आप? आ, मैं भी बढ़िया हूँ। और जैसे कि अभी हम आपको देख रहे हैं, आप काफ़ी फंकी लुक में बैठे हैं, काफ़ी एक्टर वाली वाइब दे रहे हैं मुझे।
Thank you.
तो मैं जानना चाहूँगा और हमारी ऑडियंस भी जानना चाहेगी, थोड़ा आप अपने बारे में बताएं।
वेल अनंत, मैं उदयपुर के पास ही धरियावद होम टाउन है मेरा, वहाँ से बिलोंग करता हूँ। और मैं धरियावद के बाद अपनी स्कूलिंग के लिए टेंथ स्टैंडर्ड से ही उदयपुर आ गया था।
ओके।
तो Udaipur is like home only for me. और उसके बाद मैंने अपनी स्कूलिंग की यहाँ से, देन लेटर ऑन मैं इंदौर चला गया था अपनी ग्रेजुएशन के लिए। और मेरी फैमिली का बैकग्राउंड कुछ ऐसा है कि मेरे फादर का एक फ्यूल स्टेशन है होम टाउन में ही, और रियल स्टेट का भी is also into this.
अरे वाह, अरे वाह, नहीं,
और we are twin brother Luv and Kush.
अरे वाह, क्या बात है, लव और कुश, क्या बात है।
तो जी, और धरियावद सीता माता सेंचुरी के पास में ही लोकेटेड है, तो जहाँ पे एक्चुअल लव कुश का भी इतिहास रहा हुआ है, तो I belongs to the same place.
हम्म हम्म हाँ हाँ हाँ, मतलब सोच समझ के रखा है माता पिता ने नाम।
So yeah this is the basic thing.
और जो आपका लुक है तो वो एक्टर वाली वाइब दे रहा है, जैसा कि मैंने बोला था। तो थोड़ा सा उस वाली जर्नी के बारे में बताइए कि आप कैसे इसमें आए, व्हाट्स that triggering point कि भाई मेरे को इसमें एक्टिंग में जाना है, एक्टर बनना है।
Well, so called actor thing, मुझे ना बचपन से परफॉर्मिंग का बहुत शौक रहा है।
Okay,
When it comes to cultural और परफॉर्मिंग आर्ट्स, तो मैं अपनी स्कूल में भी आई वॉज द वन जो सबसे पहले जाके खड़ा हो जाता,
अच्छा, कि भाई मैं करूँगा।
मैं करूँगा।
अरे वाह।
तो जैसे कृष्ण जन्माष्टमी आती थी तो मेरे पेरेंट्स का भी एक्चुअली काफ़ी झुकाव और इंटरेस्ट रहा है इस चीज़ के पीछे।
हम्म।
तो मेरी मदर हर कृष्ण जन्माष्टमी पे हम दोनों भाई को पूरा कृष्ण बना के और भेजते थे।
अच्छा, हाँ हाँ।
देन स्कूल में जब भी इंडिपेंडेंस डे या एनुअल फंक्शन आता था तो आई वॉज द वन जो हाफ एन आवर में तो टीम बना देता था, एक घंटे में गाना कोरियोग्राफ कर देता था और परफॉर्म कर देते।
अरे वाह।
स्वामी विवेकानंद बन के कभी आ, हम स्टेज पे परफॉर्म करते थे।
हम्म।
तो आई थिंक बचपन से ही आई से कि मैं एक लोडेड गन था जहाँ पे परफॉर्मेंस का मौका मिलेगा फायर, चाहे वो फिर घर की कोई शादी का फंक्शन हो या इट कुड बी एनीथिंग, और my energy was like full jacket and everything.
अच्छा। एकदम फायर। हाँ, एकदम।
तो या बचपन से ही ये एक ट्रिगर पॉइंट है कि शायद मैंने ये फील्ड चूज़ किया है, क्योंकि वो I use to feel like कि वो है मेरे अंदर नेचुरली है।
गॉड ने गिफ्ट देकर ही भेजा है।
यस।
तो जैसे कि आपने बताया कि आप लोडेड गन की तरह हमेशा तैयार रहते थे, तो अपन जैसे बात करते हैं कि हम एकदम से सुबह उठ के ये नहीं बोलते कि भाई मेरे को एक्टर बनना है, इसके पीछे पूरी एक जर्नी होती है, ट्रेनिंग होती है। तो आपके ट्रेनिंग प्रोसेस के बारे में बताइए।
ट्रेनिंग वेल मुझे एक्चुअल एक्सपोजर मिला जब when I move to Indore for my graduation.
Okay.
तो बचपन से ही जैसे मैंने
और ये जो आप इंदौर आपने मूव किया तो किसी ने बताया या अपने इच्छा से आप गए?
इंदौर मेरी आ, मम्मी की फैमिली है तो मेरा बचपन से आना जाना काफ़ी लगा रहता है। तो जैसे मैंने बोला कि बचपन में भी I was
और एक और एक और वाई ओनली इंदौर, क्योंकि ज़्यादातर लोग मुंबई जाते हैं।
मुंबई जाते हैं, बट मैं अपने ग्रेजुएशन के लिए एक अच्छे कॉलेज के लिए हंट कर रहा था उस टाइम।
ओके।
तो आई थिंक फैमिली वालों को भी लगा कि रिलेटिव्स वगैरह रहते हैं तो this could be a good option.
सपोर्ट रहे। ओके।
तो इंदौर इसलिए मैंने चूज़ किया था। और बचपन से ही जब मैं अपने समर वेकेशंस में इंदौर जाता था तो क्रिकेट अकेडमी भी मैंने ज्वाइन की, डांस ट्रेनिंग भी मुझे माय पेरेंट्स वर लाइक कि नहीं नहीं समर वेकेशन है तो करवाओ, तो वो परफॉर्मिंग की एनर्जी थी इन सब रीजंस के कारण।
हम्म। हाँ चलो ये भी कर लेगा, ठीक है। ओके।
तो ग्रेजुएशन के लिए जब मैं अपना कॉलेज हंट कर रहा था तो आ, मैंने अपनी ग्रेजुएशन की है Renaissance college of commerce and management Indore. तो मैं जैसे ही कॉलेज के अंदर गया तो कैंटीन के अंदर कुछ लोग गिटार प्ले कर रहे हैं, तो कोई ओपनली मजाक मस्ती कर रहा है, आर्टिस्ट का एक पूरा फील और वाइब आया मुझे।
ओके।
तो मैंने कहा नहीं, मुझे इस कॉलेज में ही पढ़ना है।
ओके।
तो जैसे ही फिर कॉलेज में एडमिशन लिया मैंने, then I joined a theatre group over there, Nepathya Natya Samuh. तो मुझे उस वक्त जो मेरे फ्रेंड्स बने वहाँ पे, वो उस वक्त काफ़ी एक्टिव थे थिएटर में। उसमें से कुछ उस टाइम बॉम्बे जा चुके थे, कुछ रियलिटी शोज़ का पार्ट थे और डीआईडी के अंदर टीम मेंबर्स थे।
अच्छा।
तो इस तरह का एक्सपोजर मिला मुझे। तो जैसे ही मैंने थिएटर ज्वाइन किया तो एमपी में स्टेट लेवल का यूथ फेस्टिवल चल रहा था।
अच्छा।
तो मेरे एक फ्रेंड ने मुझे बोला कि माइम एक्ट में एक बंदे की ज़रूरत है, करेगा क्या, ऑडिशन होगा।
ओके।
मैं यूनिवर्सिटी गया, ऑडिशन दिया मैंने, और वहाँ पे जो मेंटर थे, जो सिलेक्शन कर रहे थे, उन्होंने कहा कि अरे यार बहुत नेचुरल बंदा है तो आ जाओ तुम।
अच्छा। अच्छा।
तो फिर मैं माइम एक्ट परफॉर्म करने छतरपुर गया था और उस माइम एक्ट में स्टेट लेवल पे हम लोग फर्स्ट आए थे।
ओके। ओह नाइस।
तो उस दिन एक और राइट एज में मुझे वो स्पार्क मिल गया कि boss this should be the thing.
हाँ, कि भाई करना तो यही है। हाँ।
तो एक्टिंग का मुझे ऑफिशियली करियर चूज करने का स्पार्क इस तरह से मिला था।
तो हमने कुछ टाइम पहले एक ग्रुप पॉडकास्ट किया था एक्टर्स के साथ, जिसमें हमने ये बात करी थी कि जो कास्टिंग का प्रोसेस होता है, कैसे आप अप्रोच करते हो, और आप अब इस इंडस्ट्री में काम कर रहे हो तो आपको काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है।
ओके,
तो मैं चाहूँगा कि आप मुझे और हमारी जो ऑडियंस जो देख रही है उनको आप बताओ एक एक्चुअल जो प्रोसेस होता है अप्रोच का, वो क्या होता है।
आंखें खोल देने वाला सवाल पूछा है तो heavy. Well, as an actor journey, आप जब इन बिटवीन जर्नी में होते हो तो when it comes to training part, when it comes to official shoot part, आपको एक टाइम के बाद समझ में आने लगता है कि आपका रिदम किस डायरेक्शन में सेट हो रहा है।
हम्म। ओके।
तो जब आप ऑडिशन भी देते हो तो फर्स्ट ऑफ ऑल सारे ऑफिशियली नॉर्म्स जो होते हैं, जैसे कास्टिंग डायरेक्टर को किस तरह के फ़ोटोज़ भेजने हैं, ये आपको पता होना चाहिए।
हम्म। ओके। अच्छा, और वो कैसे पता होता है कि काम करते करते या कोई बताता है कि भाई ये भेजो?
करते वो डिपेंड्स कि आपको कैसे लोगों से लर्निंग मिल रही है या आप कितना उस माहौल में ढल के चीज़ों को ऑब्जर्व कर रहे हो। जैसे मुझे ऐसे लगता है कि आप कभी भी जब ऑडिशन देते हो या आप अपने फ़ोटोज़ भेजते हो तो वो हंड्रेड परसेंट नेचुरल होने चाहिए।
अच्छा,
You don't take efforts की जहाँ where you are trying to show yourself as a hero. सामने वाले को हीरो आपके अंदर नज़र आ रहा है तो वो बुला लेगा आप।
हीरो तो सामने वाला देखेगा। और अगर हम बात करते हैं, चलो आपने ये वाला चीज़ तो बता दी, अब हम बात करते हैं कि आपका जो ट्रेनिंग का प्रोसेस है वो कैसा रहा?
हम्म। ट्रेनिंग का प्रोसेस मैं बोलूँगा टचवुड की मैं बहुत लकी रहा हूँ। मुझे काफ़ी अच्छे लोगों से ट्रेनिंग मिली है। और जब मैं बॉम्बे गया था 2013 जुलाई में, तो I was looking for कि मेरी एनर्जी काफ़ी आई थी उस टाइम, एंड I was like कि thank you, and I was like कि या तो मैं नसीर सर के साथ ही काम करूँगा या मुझे पृथ्वी थिएटर ही ज्वाइन करना है।
अच्छा, अभी भी आई है, अभी भी काफ़ी आई है। अच्छा।
तो that was next to impossible actually that time, और वो काफ़ी समय
hmm. वही एक ड्रीम होता है ना कि यार काम करेंगे तो इसी के साथ करेंगे, बाकी नहीं करेंगे।
दो my parents were like कि अगर आपको बाहर भी किसी इंस्टीट्यूट में जाना है तो ठीक है आप चले जाओ, जब अगर इस फील्ड में जाने का मानस बना ही लिया है तो।
अच्छा। हाँ।
मैंने बोला नहीं, अब बॉम्बे पहुंच गया हूँ तो अब ट्रेनिंग मैं किसी अच्छी जगह से लूँगा। तो फॉर्चुनेटली एक दिन मेरा एक फ्रेंड था, उसने मुझे बोला कि यार एफ टी आई से पास आउट एक एल्यूमिनाई है, रवि भूषण भारती है, तो वो तेरे को पर्सनल ट्रेनिंग देंगे, मैं बात करता हूँ।
अच्छा।
और the moment I heard F T I, मैंने कहा भाई कब मिलवा रहे हो मुझे, क्योंकि आ, इंडिया के अगर अंदर अगर हम बात करें एक्टिंग और डायरेक्शन और म्यूज़िक इन सब के इंस्टीट्यूट की, तो there are two pillars only majorly, one is N S D, second one is F T I Pune.
हाँ हाँ। <laughs> Okay. अच्छा, जैसे कि आई I T I M से।
करेक्ट.
हम्म।
तो उनसे जब मैं मिला, he was very live, natural and another level personality when it comes to acting.
Okay.
तो ट्रेनिंग उनके साथ मैंने शुरू की शुरू की तो सिलेबस और ट्रेनिंग का प्रोसेस देख के ही very first day I was like कि boss, my mentor told me first line, एक अच्छे एक्टर बनने के ट्रेनिंग के प्रोसेस में आप एक अच्छे इंसान ज़रूर बन जाओगे। और उस लाइन ने उस दिन मेरा दिमाग खोल दिया कि बॉस है कुछ तो है ये। तो वेरी बेसिक थिंग्स, चप्पल एक साथ लाइन में खुले होने चाहिए, उसके बाद अंदर आओ।
अच्छा।
डेली लाइफ में हम जो हिंदी बोलते हैं उसमें भी बतेरों मिस्टेक्स है, मुझे उस दिन पता चला।
हम्म हम्म। अच्छा, कुछ बताओ आप, एग्जांपल देंगे?
जैसे कि bag, my sir was like कि बेग बैग क्या होता है, पैसे, बैग।
bag, हाँ। अच्छा, टांगने वाला बैग। ओके।
हिंदी भी शुद्ध बोलो,
शुद्ध बोलो, हाँ हाँ।
पैसे, what is पैसे, ऐसे।
पैसे, पैसा।
तो इतनी बारीकी मुझे फर्स्ट डे ट्रेनिंग में ही मिल गई थी। तो और उसके बाद क्या हुआ, सेकेंड डे सर के घर पे काफ़ी बड़ी पर्सनालिटी राम गोपाल बजाज सर आए, जो कि उस वक्त एनएसडी के डायरेक्टर थे। और जैसे ही वो एंटर किए, मैंने बोला बॉस ये क्या हुआ है, ये तो सिर्फ सेकेंड डे है।
<laughs> हाँ।
सर ने उनको बोला कि ये मेरा नया स्टूडेंट है और अब इसको ट्रेनिंग कल से ही चालू की है। He was like कि कहाँ से हो? मैं बोला उदयपुर राजस्थान। चलो कोई राजस्थानी फोक संगीत सुनाओ, On the spot.
अच्छा, on the spot. ओहो, फिर सुनाया आपने?
और पहले तो मैं ये प्रोसेस कर रहा हूँ अपने माइंड में कि मेरे सामने राम गोपाल बजाज सर खड़े हुए हैं। एनएसडी जहाँ पे हर एक्टर ट्रेनिंग लेने का सपना देखता है, वहाँ के डायरेक्टर खड़े हुए हैं।
हम्म।
तो मैंने उनको कुछ परफॉर्म करके दिखाया, उन्होंने तुरंत मुझे कुछ जो भी लेसन था, लर्निंग लेसन वो दिया। जैसे ही मैं बाहर निकला, मैंने कहा यार ट्रेनिंग पार्ट में भी इतने मतलब सरप्राइजेस मिल रहे हैं कि मज़ा आ जाएगा।
मंजे हुए लोग मिल रहे हैं सब।
और मेरे आ, सर जो है रवि भूषण भारती, वो एफ टी आई में दो हज़ार टू थाउजेंड टू बैच से पास आउट है। तो उस वक्त राजकुमार राव, जयदीप अहलावत, रवि भूषण भारती है, ये सारे लोग एफटीआई में एक साथ पढ़ते थे।
वाओ। मतलब जानते ही आपको मिलना शुरू हो गया।
तो अपने ट्रेनिंग बिल्कुल। तो मैं नसीर साहब के साथ काम नहीं कर पाया, लेकिन नसीर साहब के स्टूडेंट्स थे ये सब लोग वहाँ पर उस टाइम।
हाँ।
तो मैंने बोला चलो ऐसे नहीं तो ऐसे कान पकड़ेंगे।
ऐसे।
तो ट्रेनिंग पार्ट में ये हुआ था। फिर उसके बाद मुंबई में हमने एक ड्रामा किया था, द सिडक्शन।
ओके।
तो उस ड्रामे के दौरान भी जयदीप अहलावत सर ने मेरी दो दिन की ट्रेनिंग ली थी, जिसमें मुझे लगभग, चाहे वो बीस मिनट की भी हो, तो जो टर्म्स टेक्निक उन्होंने सिखाई थी वो सब फिट बैठा हुआ है।
अच्छा।
तो ट्रेनिंग पार्ट के लिए तो ऐसे कि
कुछ कर, कुछ करके दिखाइए आज ऑन कैमरा।
देखो, जैसे एक्टिंग करना भी एक पेशा है और नहीं करना भी एक,
पेशा है, राइट राइट राइट।
तो अभी बनावटी होने में मैं आपके सामने हो सकता हूँ कि हाय ये, हाय माय नेम इज़ ये, नहीं, वो भी अगर कैरेक्टर की रिक्वायरमेंट है तो that's the different thing.
हाँ।
But acting में जैसे बहुत बेसिक सा एक रूल बताता हूँ कि सुनो, आप जो भी मुझे बोल रहे हो वो मैं पहले अच्छे से सुनूंगा ना, तो वो जब प्रोसेस होकर मेरी बॉडी के थ्रू बाहर आएगा ना, तो वो ऑटोमेटिक एक नेचुरल एक्सप्रेशन लेके आएगा।
हम्म, राइट।
तो इस तरह की बहुत सारी ट्रेनिंग है, किताबी ज्ञान बहुत हो सकता है, but acting is all about practical knowledge. ये तो मुझे फील हुआ है हंड्रेड परसेंट। जैसे अब एक चीज़ को मैं बीस सेकंड तक अगर बार बार दोहराऊंगा, नहीं यार मेरे साथ कुछ गलत हो रहा है, नहीं यार मेरे साथ कुछ गलत हो रहा है, अनंत मेरे साथ कुछ गलत हो रहा है यार, तो वो आपके अंदर आएगा आएगा
हाँ हाँ हाँ, मेरे को भी लगा यार कुछ तो हो रहा है गलत।
आएगा।
Right right right.
तो इट कुड बी एनीथिंग यार। एक्टिंग ट्रेनिंग के लिए तो मैं ये बोलूँगा कि इतना बड़ा वर्ल्ड है, आपके ऊपर क्या अप्लाई हो रहा है और आपको क्या सूट कर रहा है वो आपको समझना पड़ेगा। Your entire body, your voice, आपकी आंखें, ये एक पूरा इंस्ट्रूमेंट है। तो अब आप उसमें से किस तरह का संगीत निकालोगे ये आपको प्रैक्टिस कर करके ही समझ में आएगा।
तो ये एक मेरा थोड़ा सा प्री प्लान्ड क्वेश्चन है, जैसा कि आपने कहीं ना कहीं ये चीज़ पढ़ी होगी, एक डिमांड और सप्लाई का कंसेप्ट होता है इकोनॉमिक्स में, और आपने बताया कि आप मुंबई में थे, आप मुंबई में रहते हो, मुंबई में काम करते हो, तो वहाँ पर जो डिमांड और सप्लाई है, अगर हमको एक जना चाहिए इस पर्टिकुलर कैरेक्टर के लिए तो वहाँ पर दस ऑलरेडी हैं, मतलब ओवर सप्लाई है एक तरीके।
करेक्ट। होते हैं, हाँ।
तो जब आपने शुरू में जब आपको काम मिलना स्टार्ट हुआ तो वो कैसे स्टार्ट हुआ और मतलब क्या-क्या चीज़ें आपको देखनी पड़ी काम को लेने के लिए?
ये काफ़ी इंटरेस्टिंग पार्ट है। हर एक्टर जब अपने करियर की शुरुआत बॉम्बे जाके करता है तो there are many many shades.
हम्म।
As soon as you enter in Bombay, तो स्पेशली इन दिस इंडस्ट्री वो दूर के सुहाने लगते हैं, करेक्ट।
हम्म। हाँ हाँ हाँ। दूर के ढोल सुहावने लगने लगते हैं, हाँ।
तो जब आप रियलिटी से रूबरू होते हो तो बॉम्बे में देखो, जब आप इनिशियली स्टार्ट करते हो तो काफ़ी अलग अलग रास्ते हैं।
हम्म। हम्म।
There are film productions, there is web series creators, advertisement agencies, फिर एक मॉडलिंग वर्ल्ड है जो कि कम्प्लीटली डिफरेंट है, मॉडलिंग एजेंसीज होती है जो कम्प्लीटली डिफरेंट है, कास्टिंग डायरेक्टर एक टर्म है जो कि कम्प्लीटली डिफरेंट है।
हाँ। हाँ, हाँ।
तो कोऑर्डिनेटर्स के थ्रू, मॉडलिंग एजेंसीज के थ्रू, ये सब ऐसे पहलू हैं जिससे इंसान टकराता ही टकराता है in the beginning of career, specially in Bombay.
हम्म। Okay.
तो आ, मैं ऑडिशन देना चालू किया मैंने, तो उस टाइम मेरे को ना एक फितूर था, चैनल वी हुआ करता था उस टाइम पे।
हम्म, हम्म। अच्छा। हाँ, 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 राइट।
चैनल वी पे गुमराह एक शो आता था, है ना, कई सीजन्स आए, एपिसोडिक था।
गुमराह, हाँ, राइट, राइट, राइट। कई सीजन्स आए हैं उसके। हाँ। हाँ, हाँ।
और उस टाइम गुमराह, प्यार तूने क्या किया, ऐसे काफ़ी एपिसोडिक शोज आते थे जिसमें हर एपिसोड में अलग अलग स्टोरी होती थी।
हम्म।
तो ये एक अच्छा स्कोप था कि हर स्टोरी में अलग एक्टर दिखता था, तो काफ़ी मौके बनते थे। तो गुमराह करना है तो एक्चुअली मैंने एक फेक इंसान को तीन हज़ार रुपये भी दे दिए थे।
अच्छा कि हाँ मेरे को रोल
उसने बोला कि मैं अब आपके लिए काम लेके आऊँगा और मेरी कंपनी का फॉर्म वॉर्म जो भी है ये साइन करा दिया।
अच्छा। हाँ।
उस दिन के बाद से कभी वो इंसान मुझे मिला भी नहीं।
अच्छा।
और ये मुझे पहले से ही पता था कि मेरे साथ बॉम्बे में ऐसा कुछ होगा ही होगा, क्योंकि उस टाइम उस टाइम क्या मतलब मैक्सिमम होता है इस तरह का छोटा मोटा कुछ ना कुछ।
हाँ। हम्म।
तो उसके बाद भी मैंने कहा नहीं, ग्रीड वाली।
ग्रीड, ग्रीड वाली चीज़
उसके बाद भी I was like कि एवरी डे मतलब दिन भर दिमाग में वही कि गुमराह करना, गुमराह करना, गुमराह में आ गया तो मतलब एक वो हो जाएगा कि बॉस हो गई अपनी एंट्री।
एकदम हिट हो जाऊंगा, हाँ, पूरा पूरा इंडिया जान जाएगा।
तो काफ़ी लोगों को मैसेज वगैरह और करता था। तो ऐसे करते करते once you start giving auditions तो फिर वो हर प्रोडक्शन में आप जाते हो।
हाँ, कहीं ना कहीं आपकी शक्ल चलती रहती।
Correct, the same process, door knock, क्या चल रहा है, आपके क्या प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं। और नए एक्टर्स का ये एक बहुत अच्छी बात है कि सारे कास्टिंग डायरेक्टर्स, प्रोडक्शन हाउसेज अपने डेटाबेस के लिए इंट्रोडक्शन और सारी डिटेल्स ले के रखते हैं।
अच्छा।
तो आ, मुझे आ, एक कोऑर्डिनेटर के थ्रू ही एक दिन फ़ोन आया कि Samrat ashoka सीरियल में ढाई महीने का ट्रैक है, करोगे क्या? एंड I was like कि माइथो शो है, एक अच्छी इंटरेस्टिंग चीज़ है, Samrat Ashoka one of the very highlighted topic in Indian history.
हाँ। Right.
तो मैंने बोला डेफिनेटली करूँगा। उन्होंने बोला करजत uh, में एनडी स्टूडियो में शूट रहेगा और uh, मतलब मैक्सिमम डेज आपको रहना भी वहीं पड़ेगा।
अच्छा।
आई वाज लाइक कि अच्छा है, शूट लेके लोकेशन पे ही रहना, शूट करना, अपनी एक दुनिया में रहो तो एक एक्टर को हमेशा अच्छा ही साउंड करता है ये।
हाँ। हम्म।
तो मैंने यस कर दिया। और Samrat ashoka में उस टाइम एक ट्रैक आया था, अशोका के वन आश्रम के तीन फ्रेंड दिखाए थे।
अच्छा।
तो वन आश्रम के लोगों पे जब भूख और इन सब का अकाल और इस तरह का पीरियड था, फिर अशोका ने उनको संभाला और मदद की और इस तरह का पूरा ट्रैक था। तो उस ट्रैक में मैं, मेरे कैरेक्टर का नाम था अनिल,
अच्छा।
और वन आश्रम के तीन फ्रेंड थे अशोका के, और उस टाइम अशोका सिद्धार्थ निगम प्ले कर रहा था, जो छोटा अशोका था उस टाइम का ट्रैक था।
अच्छा।
तो फिर मैंने अशोका किया। उसके बाद मैंने परवरिश सीज़न टू में एक ट्रैक किया था।
ओके, तो ये जो अशोका से जो परवरिश में गए, तो ये रेफरेंस के थ्रू गए या आपने वही मैसेज किया सबको और फिर?
मैंने एक्चुअली काफ़ी सीरियसनेस से आ, सब लोगों को अप्रोच किया था।
अच्छा।
तो आ, कहीं ना कहीं वो मेरे ऑडिशंस वगैरह रोटेट हो रहे थे, और इनिशियली जब आप professionally as an actor shoot पे जाते हो या इनिशियल डेज में होते हो तो आपकी एनर्जी काफ़ी अच्छी होती है, हाई होती है, तो आपके रिलेशन भी अच्छे बनते हैं क्रिएटिव डायरेक्टर से, डायरेक्टर से, प्रोड्यूसर से, प्रोडक्शंस में।
हम्म बहुत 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 ज़्यादा हाई होती है। ये।
तो दो तीन प्रोडक्शन थे वहाँ पे मुझे काफ़ी अच्छा होमली वाइब टाइप माहौल मिला और मैं जेलअप हो गया।
अच्छा।
तो डायरेक्टली एवरी डे की क्या है, कुछ कोई एपिसोड आ रहा है या लव तू उसको अप्रोच कर, या मैं तेरे को एक नंबर दे रहा हूँ, मेरा नाम ले लेना, नया शो बना रहे हैं। तो इस तरह की नेटवर्किंग से एक अच्छे काम का फ्लो मुझे इनिशियल मिला था।
ओके।
तो राइट आफ्टर अशोका परवरिश सीज़न टू में स्टूडेंट ऑफ द ईयर की एक पूरा ट्रैक आया था।
अच्छा।
परवरिश सीज़न टू सोनी पे आता था उस टाइम। तो उस सीरीज़ में भी मैंने एक स्टूडेंट का कैरेक्टर प्ले किया, बॉम्बे कांदीवली में ही शूट होता था। तो ये दोनों एक ऐसे टीवी शोज़ हैं जिसमें मेरा अच्छा थोड़ा डिसेंट ट्रैक रहा है।
ओके।
इसके अलावा एपिसोडिक में कोटा टॉपर्स, प्यार तूने क्या किया, Code red talaash कलर्स पे एक एपिसोडिक आता था जिसमें क्राइम स्टोरीज होती थी।
हम्म
मैंने अपनी लाइफ का सबसे पहला काम उसका एपिसोड किया था।
अरे वाह।
सोल कोहली उस एपिसोड के डायरेक्टर थे, और आरे जो कि मुंबई का one and only green area है बीच में, वहाँ काफ़ी शूट होते हैं, तो आरे में ही शूट था और एक हॉस्टल की कहानी थी। मैं था, साथ में एक फ्रेंड था, तो हॉस्टल के दो फ्रेंड दिखाए थे। वो मेरी लाइफ का पहला शूट था।
अच्छा।
और मैंने लाइफ में
शूट इन द सेंस आपने अशोका में भी तो किया।
अशोका उसके बाद किया था मैंने।
अच्छा, ओके।
तो और मुझे तीन हज़ार रुपये का चेक मिला था उससे।
अरे वाह, क्या बात है।
तो फर्स्ट
तो वहाँ से मोटिवेशन आ गया कि हाँ पैसा तो मैं बना।
हाँ, ऑफिशियली आई स्टार्टेड वर्किंग, मुझे एक लग गया था कि यस अब मेरा करियर शुरू हो गया।
हाँ, स्टार्ट स्टार्ट हो गया है।
इसमें बस एक ही मेजर प्लस रहा है जहाँ पे मैं अपने आप को फॉर्चुनेट इनफ मानता हूँ कि इस माहौल से मैं फेमिलियर हो चुका था अपनी सराउंडिंग, फ्रेंड्स और ट्रेनिंग पार्ट से। तो ऐसा नहीं था कि वो बहुत ज़्यादा कुछ नया था मेरे लिए, मतलब मुझे सब लर्निंग लेसन्स मिल रहे थे कि how to behave when you go for a shoot, set पे एक एक्टर को कैसे रहना चाहिए। तो मैं तो सब वो चीज़ें अप्लाई करता जा रहा था, क्योंकि मुझे उस टाइम भी सीखना था कि चलो यहाँ आ गए तो अब परफॉर्मेंस का भी
मतलब अगर कैमरा आप पे नहीं है तो भी आपको कैसे बिहेव करना है ये आपने सीख लिया।
ये भी आ, बहुत मैटर करता है। ऑन सेट एक एक्टर अपने ऑरा में, अपने जोन में कैसे रहता है, ये भी बहुत मैटर करता है, क्योंकि एक एक्टर मेंटली अगर डिस्टर्ब होता है तो वो हंड्रेड परसेंट ऑन कैमरा दिखेगा।
राइट।
आपके यहाँ पे कोई थॉट चल रहा है और मुझे अभी आपके साथ कॉमेडी करनी है, वो बहुत टफ होता है।
हाँ।
अगर आपके यहाँ कुछ चल रहा है, मैं यहाँ पे बहुत हैवी सीन आपके साथ परफॉर्म कर रहा हूँ, उधर से कोई काम कर रहा है, ठोकने पीटने की आवाज़ आ रही है, वो डिस्ट्रैक्शन लाएगा ही लाएगा।
हाँ। होता ही है। Right, right, right.
तो ये सारी चीज़ें कैलकुलेशन माइंड में थी और ऑफिशियली करियर भी स्टार्ट हो रहा था। तो परवरिश ट्रैक करने के बाद ये सारे एपिसोडिक्स मैंने किए थे। कोटा टॉपर्स भी उस टाइम एक सीरियल आता था, उसका भी एक एपिसोड किया था मैंने। तो उसके अंदर ना एक बहुत ही डरते हुए कॉमेडी सीन मुझे परफॉर्म करना था।
अच्छा।
तो और जब आप नए नए ऑन सेट जाते हो या जब भी आपको शूट करने का मौका मिलता है, तो कभी-कभी ऐसा होता है और अक्सर ऐसा होता है कि आपका को एक्टर या आपको जिसके साथ परफॉर्म करना है, माइट भी वो कोई सीनियर या काफ़ी नोन पर्सनालिटी हो, उनका करियर काफ़ी टाइम से चल रहा हो, तो उस टाइम भी आपको जेलअप होने में, आपका कॉन्फिडेंस उस लेवल पे बिल्ड करने में एक टाइम लगता है।
हम्म, हाँ। वही। हम्म, हम्म। हाँ, बराबर एकदम।
तो उस टाइम कोटा टॉपर्स में दो तीन नोन फेसेस थे, तो मैंने कहा चलो आज इनके साथ शूट करना है। नई टीम थी, क्रिएटिव डायरेक्टर से भी काफ़ी गाइडेंस मुझे मिल रही थी। तो उसमें चड्डी चड्डी उतारने की बात कर रहे हो, ऐसा कुछ कॉमिक डायलॉग था, तो वो मैंने बहुत अच्छे से परफॉर्म किया था। तो जैसे ही शूट कट हुआ तो द वेरी फर्स्ट कनेक्शन एक क्रिएटिव डायरेक्टर के साथ मेरा बना था, एंड she was like कि भाई तू बहुत नेचुरल है, स्टे द सेम, काम हो सकता है अभी भी अच्छा खासा मिल जाए, नहीं भी मिले या लेट भी मिले, बट लेकिन अगर यही करना है ना तो ये नेचुरलिटी रहने देना तू। तो उस दिन भी आई वॉज वेरी हैप्पी कि यार चलो एक बहुत अच्छी सीख मिली है। तो कोटा टॉपर्स का एपिसोड मैंने उस टाइम किया था एक, और प्यार तूने क्या किया का भी एपिसोड किया था। उसके बाद में मैंने कुछ टीवीसीज भी किए थे, टीवीसीज एडवर्टीजमेंट।
क्या किए थे? अच्छा, ओके, बताइए कुछ।
तो एडवर्टीज
वो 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 कैसे मिला अब आपको, ये बताइए।
करेक्ट, तो, अ, 15 से 18 तक की जर्नी में, अ, it was like कि back to back TV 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 TV, और ये सब तो काम मैंने ऑफिशियली किए हैं।
अच्छा। हाँ।
इसके अलावा शॉर्टलिस्ट होने का प्रोसेस, ये सब बहुत रहा है।
अच्छा, थोड़ा उसके बारे में बताइए।
हाँ, एम टी वी पे, अ, नाम भूल रहा हूँ, एक शो आ रहा था, उसमें मैं ऑलमोस्ट लॉक हो चुका था, और वो भी पूरा yes warriors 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 something कोई शो आ रहा था जिसके अंदर काफ़ी नोन फेसेस थे उस टाइम भी। तो उसमें भी I was about to get a character, तो वो शॉर्टलिस्ट होना, कोई शो मिलते मिलते रहना, ये सब भी बहुत हुआ।
अच्छा। हम्म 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 हम्म।
तो उसके बाद फिर मैंने बोला कि टीवी ठीक है, एड फिल्म्स करने की भी अंदर से बहुत आग लगी हुई थी कि ऐड करना है, ऐड करना
क्योंकि उसमें छोटा रोल है और उसके बाद नेक्स्ट आपको और मिल जाए।
है, हाँ नेक्स्ट, और कुछ नया, there should be something new.
हाँ, राइट राइट।
तो आ, वो एक डेटाबेस है टीवी का, एक कनेक्शन है, एक नेटवर्किंग है, जहाँ पे मैं रोटेट हो रहा था रेगुलरली, वो मुझे पता चल गया था। तो I was like कि let's change something, कुछ और ब्रेक डाउन करके देखते हैं। तो फिर मैंने अच्छे अच्छे कोऑर्डिनेटर्स उस टाइम होते थे जो कि अच्छे बड़ी बड़ी एड फिल्म्स की कास्टिंग वगैरह करते थे, तो उनको अप्रोच किया, उनके साथ भी मिला, उनसे और धीरे धीरे एक टाइम के बाद प्रोफेशनलिज्म सीखने का मौका मिला कि कैसे फ़ोटोज़ होने चाहिए, मेरे पर्सनालिटी के अंदर कितने मॉडलिंग लुक एग्जिस्ट कर रहे हैं, उनके बेसिस पे मैं किस तरह की ब्रांड्स क्रैक कर पाऊँगा, ये भी एक थॉट मेरे दिमाग में आया कि चलो अगर अपने को एडवर्टीजमेंट करना है तो अपने को फिर लुक्स पे और इस चीज़ पे अपन उस जोन में कितना फिट बैठ रहे हैं, ये मुझे देखना था।
अच्छा। ठीक। हाँ।
तो फिर एड फिल्म्स की जहाँ बात आती है वहाँ पे थोड़ा से प्रोफेशनल कास्टिंग डायरेक्टर्स, कोऑर्डिनेटर्स, इनको आपको अप्रोच करना पड़ता है। तो मैंने काफ़ी महीनों तक बहुत ऑडिशंस दिए, इंट्रोडक्शंस दिए, और एड फिल्म्स में भी एक अमेजिंग फ्लो मिला था मुझे।
अच्छा।
आ, वो ऐसा बोलते हैं ना कि बोलने में सब बोल देते हैं कि I was about to get this thing और ये वो, but honestly Cadbury, Nescafe, these are the brands जहाँ पे मैं उस स्टेज पे भी था कि लव आपके लिए एजेंसी से फ़ोन आया है, you come first. तो my confidence was कि चलो आ, इस तरह की ब्रांड्स की जब बात आती है या एड फिल्म के ऑडिशंस की जब बात आती है, तब भी there is a very thin line between performance.
Hmm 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 right.
एड फिल्म्स के ऑडिशन की परफॉर्मेंस भी डिफरेंट होती है। तो मैंने कहा चलो अपने को अभी स्विच करना है, लुक्स के साथ किस तरह की परफॉर्मेंस देनी है।
हाँ हाँ।
तो इनिशियली I thought कि हो सकता है मेरी एक्टिंग अप्रोच कहीं ना कहीं मिस हो रही होगी according to their brands requirement.
हम्म।
जैसे हम देखते हैं यूजुअली कि नेस्कैफे, Closeup, इनमें कितने शार्प फेसेस दिखते हैं हमको।
हाँ हाँ हाँ।
तो मैंने
वही ग्लैमरस वाली चीज़ दिखती ताकि लोग अट्रैक्ट हों।
करेक्ट, तो फिर मैंने कहीं ना कहीं आ, अपनी एक्टिंग पर्सनालिटी के साथ साथ लुक्स वाली ट्रेनिंग भी ऐड ऑन करने का पूरा ट्राई किया।
अच्छा। ओके।
तो एज I said कि सब में मैं शॉर्टलिस्ट हुआ था एंड मैसेजेस वर लाइक कि आपकी डेट्स ब्लॉक कर दो, ये ये पेमेंट है, ये टीवीसी पे चलेगा, ये यूट्यूब पे भी आएगा। एंड I was like चलते रहो बॉस।
हाँ हाँ हाँ, ना नहीं कहना कि
ये my this thought is very clear कि आप अपना कर्म करते चलो, आना होगा वो आएगा आएगा, ज़्यादा उम्मीद लगा के भी कुछ हाथ आना नहीं है।
फल तो आ ही जाएगा।
वो शुरू से मेरा थॉट प्रोसेस रहा है। तो फिर करते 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 एड फिल्म मिलने में मुझे बहुत टाइम लगा, नो डाउट। मुझे डेढ़ दो साल तक बस वो डेट्स ब्लॉक होना, शॉर्टलिस्ट होना, यही सब चला।
अच्छा, विश list तक जाते थे आप?
then
ओके।
Then मैंने एक ऐड किया, uh, साकिब सलीम थे उसमें, जो the one who is the brother of Huma Qureshi.
ओके।
तो स्ट्रेप्सिल्स का ऐड था वो।
अच्छा
एड फिल्म ऑफिशियली मेरा फर्स्ट वो था और वो डिजिटल एड था।
अच्छा।
तो उसका भी स्टूडियो में शूट था, मैं गया, अच्छे से इंट्रोडक्शन हुआ सबका, वो एड फिल्म हुई। उसके बाद एड फिल्म का भी एक काइंड ऑफ सेंस डेवलप हो गया था। और एड फिल्म शूट्स ना ऐसे निकलते हैं, एक दिन का शूट होता है या प्रोबेबली दो दिन का, डिपेंड्स कि लोकेशन कुछ और है या क्या है, और काफ़ी क्विक एक्ट होता है एड फिल्म्स का।
अच्छा। ओके।
तो उसके बाद फिर मेरी नज़र सब पे थी, मेरा ऐसा कोई माइंडसेट नहीं था कि मुझे सिर्फ एड फिल्म करनी है, टीवी नहीं करूँगा या सिर्फ फिल्म्स ही करनी है, ऐसा कुछ नहीं था। क्योंकि मुझे ट्रेनिंग पार्ट में ही ये समझा दिया गया था कि इनिशियली ओपन योरसेल्फ, एक बार बाएं फैला के हर काम को हाँ करना, एक समय आएगा, एक स्टेज पे जाओगे, उसके बाद तुमको ऑटोमेटिक समझ में आने लगेगा कि बॉस किस डायरेक्शन में मूव करना है,
हाँ। हाँ, ये मेरा जॉनरा है, मैं इसी में काम कर
इसी में काम करूँगा। आप कितना किस कंटेंट में फिट बैठ रहे हो वो ऑटोमेटिकली फिर वैसे नेटवर्किंग लॉबी सब आप घुलते मिलते चले जाते हो। तो फिर स्ट्रेप्सिल्स के बाद मैंने Burgerking का ऐड किया, और Burgerking के ऐड की कहानी ऐसी है कि काम के लिए और क्या नया किया जाए और क्या नया किया जाए, तो मैंने बोला कि चलो कास्टिंग में असिस्ट करते हैं, क्योंकि एट the end her actor को जाना कास्टिंग डायरेक्टर के पास।
हाँ हाँ।
तो मेरे एक थिएटर में ही सीनियर थे और ब्रदर जैसे ही मेरा बॉन्ड है उनके साथ, तो वो अपनी एक कास्टिंग कंपनी रनिंग कर रन कर रहे थे Ashish Kumar is his name और कास्टिंग वाला कंपनी उनकी कंपनी है, तो मैंने उनको असिस्ट करना चालू किया। तो इन बिटवीन जब मैं प्रोजेक्ट्स असिस्ट कर रहा था तो Burgerking का एक एड फिल्म का प्रोजेक्ट आया। तो प्रोडक्शन में बेसिकली उस एड फिल्म में रैपर्स की रिक्वायरमेंट थी और रैपिंग का कीड़ा कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत है मुझ में।
हाँ, अच्छा, अरे
हाँ, अच्छा लगता है मुझे जब रैपिंग अपनी इंडस्ट्री से नई नई इंट्रोड्यूस हो रही थी, Divine, MC Stan and everybody, तो वो मुझे अच्छा लगता है।
हाँ,
तो मैं रैप सुनता भी बहुत था। तो मैं प्रोडक्शन में सारे एक्टर्स का लाइनअप करके और ऑडिशंस ले रहा था एंड वो सब दे वर लाइक कि उनको एक वर्ड दो और वो चालू, ना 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 भाई तेरा ही वर्ड है, ना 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 नाश्ता वाश्ता चालू।
अच्छा, हाँ,
दो दिन में ऐसा जोन में आया कि मैं चाय भी पी रहा था तो मैं भी ना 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 चालू। प्रोड्यूसर उधर ही खड़े थे, उन्होंने ऑल ऑफ सडन बोला कि अरे तू क्यों नहीं कर रहा है ये कैरेक्टर, दो रैपर्स के बीच में तू भी बैठ रैप कर लेगा। मैंने कहा सर अभी करके दिखा दूंगा, लिखना भी मुझे है क्या? तो उन्होंने बोला नहीं लिख के हम देंगे। तो Burgerking का वो प्रोजेक्ट कास्टिंग में असिस्ट भी मैंने किया और मुझे उसके अंदर एक कैरेक्टर भी मिल गया। तो उसमें मुझे जितना याद है, टेस्ट कर अब भूख लगी तुझको टेस्ट कर, टेस्ट कर अब भूख लगी तुझको टेस्ट कर, मैं कारी रुको बारी मुंह में मेरे पानी लारी क्रंची स्पाइसी इतना फीलिंग भूख मेरी भाग जाती टेस्ट कर, ये रैप था।
वाह,
तो वो मैंने अच्छे से शूट किया। उसके बाद मैंने पेटीएम मॉल डिजिटल किया था, वो काइंड ऑफ पर्सनल कनेक्शन से ही डायरेक्ट कास्ट हो गया था मैं। एक ये प्रोसेस रहा है। तो एडवर्टीजमेंट ब्रांड्स में ये, और हाँ मैंने Bausch and lomb का भी ऐड किया हुआ है, जो आंखों के लेंसेज आते हैं Bausch and lomb, उसका भी ऐड किया हुआ है।
okay.
तो एड फिल्म्स में मेरी जर्नी कुछ ऐसी रही है।
तो अब हम करेंगे हमारा सबसे legendary event, that is rapid fire. So first question is, what's the favourite part of your work?
The process जब whenever I used to go on shoot, वो एक जो शिफ्ट होती है normal life to real life, that entire process is one of my lovable thing.
Hmm
Yes.
Next है, आपको क्या मोटिवेट करता है सुबह बिस्तर छोड़ने के लिए?
An audition.
Next है, name a person you consider to be a hero and why.
Mahendra Singh Dhoni.
Okay, क्यों?
Pressure, risk, negativity, और when it comes to responsibility about your own people and the entire country, आपकी, आप कितनी बड़ी जिम्मेदारी कितनी स्मार्टली और सॉफ्टली हैंडल करते हो ना, वो बंदा मुझे जब भी ऑन स्क्रीन या जब भी दिखता है तो I am like कि सर एक बार, तो M S D is the one.
नेक्स्ट है, अगर आपके पास कोई एक सुपर पावर होगी तो वो क्या होगी और क्यों?
मेरे पास अगर कोई सुपर पावर होगी तो वो ये होगी कि मैं इस दुनिया से दुख वर्ड गायब कर दूं।
अरे वाह, क्या बात है।
और उसका रीज़न ये होगा कि लाइफ का स्टार्टिंग और एंड मीनिंग एक ही है, that is humanity.
हम्म, हम्म।
बहुत सिंपल सी चीज़ है, इंसानियत की परिभाषा को जितना प्रैक्टिस करोगे ना, हर चीज़ उतनी आसान लगेगी। तो वो कहाँ ले के दे के किसी को रोक के, मतलब कुछ भी परमानेंट एग्जिस्ट नहीं करेगा, सिर्फ करेगी अगर तो वो ह्यूमैनिटी है। तो यार this is the thing.
Next है, आप स्ट्रेस को कैसे मैनेज करते हो?
स्ट्रेस को मैनेज में आ, उस वक्त पर्टिकुलर मेरे माइंड में जो भी दिल दिमाग में बंदा होता है ना, उसको फ़ोन कॉल करके मैं जो डिस्कस करता हूँ, तो this is
खत्म हो जाता है।
एक तरीका कि हाँ वो that depends कि कैसी बात है, क्या है। मुझे लग रहा है मम्मी को फ़ोन करना है तो मैं कर दूंगा, मुझे लग रहा है कि भाई की ज़रूरत है तो मैं कर दूंगा।
ज़रूरत है अभी, हाँ,
और स्ट्रेस रिलीज़ में एक्चुअली जो भी मेरे साथ होता है सच बोल के ही करता हूँ। सच बोलने में there is no restrictions, एकदम ऐसे निकालता हूँ कि भाई ये प्रॉब्लम है।
मुफट। नेक्स्ट है, अभी तक का आपका सबसे बड़ा अकम्पलिशमेंट क्या रहा?
अभी तक का मेरा सबसे बड़ा अकम्प्लिशमेंट ये रहा है कि आ, मैं मुझे आ, बहुत शुरुआती दौर में ही एक लाइन अपने मेंटोर से सुनने मिली थी। वो ये थी कि बेटा एक अच्छे एक्टर बनने की ट्रेनिंग में एक अच्छे इंसान ज़रूर बन जाओ। और ये लाइफ में ये लाइन मेरे ऊपर हंड्रेड परसेंट एप्लीकेबल हुई है।
नेक्स्ट है, अभी तक हमने लगभग 75 एपिसोड्स प्रोड्यूस कर दिए हैं, तो उसमें से आपको सबसे बेस्ट कौन सा लगा और उससे आपको क्या लर्निंग हुई?
First of all 75 episodes, hats off to you brother,
Thank you, आप लोगों का सपोर्ट है ये तो।
way to go man, lovely. और मुझे आपका सबसे अच्छा एपिसोड लगा है राउंड द टेबल वाला, जो आपकी एक्टर्स के साथ है और जो कि आउटडोर कैफ़े में शूट हुआ है।
ओके, कौन सा वाला? वो भी दो है। ओके,
तो वो एपिसोड मुझे काफ़ी अच्छा लगा और उसका रीज़न कहीं ना कहीं एक ये भी है कि मेरे इंटरेस्टिंग प्लॉट्स के बारे में बात चल रही थी, तो काफ़ी अच्छा था।
फ़ायदे की बात।
यस,
नेक्स्ट है, हमारा सबसे लेजेंडरी क्वेश्चन है ये, you have a dinner party with any four people around the world, whom will you invite and why? और सारे जीवित होने चाहिए।
फोर पीपल, Ranveer Singh,
Why?
Vibe है बंदे का, the kind of personality is carrying, I always whenever I use to see him, boss इसके साथ तो मिल के एक बार मतलब एक्टिंग एक्टिंग वाला जोन क्रिएट करना है।
हाँ।
तो यार Ranveer Singh is the one. Second one I will say Shahid Kapoor.
Okay.
Shahid Kapoor is always, बात बोलने में बड़ी लगती है but actually he gives me, वो एक ऐसा लगता है कि यार इंडस्ट्री का भाई है, वो वाला फील आता है। और his lifestyle, his thought process और उनकी simplicity, and the best part is his fashion man. तो शाहिद कपूर के साथ भी वो स्पार्क आता है कि मिलना है इस बंदे से जल्दी। Third one will be I say या any time my mentor Ravi sir, क्योंकि मैं जब भी उनके पास जाता हूँ तो एक अपना नॉर्मल वर्ड से कट ऑफ हो जाता हूँ। बहुत सारी नई चीज़ें सीखने मिलती है। मेरे अंदर अगर कुछ एक्स्ट्रा इमोशंस चल रहे हैं या कुछ फालतू के डिस्ट्रैक्शंस चल रहे हैं तो ही नोज़ वेरी वेल कि वो चाहे वो एक एक्टिंग एक्सरसाइज के थ्रू हो सकता है या कुछ भी, वो सब रिलीज़ कर देते हैं मेरी बॉडी का सब वेस्टेज। और एक दिल का रिश्ता है गुरु चेले का, तो या। And fourth one I will say कि मैं जब पार्टी करता हूँ तो दिल खोल के करता हूँ, तो या I love concerts, techno parties and everything. तो डीजे डेविड गेटा से
अरे वाह।
उनका जो म्यूज़िक और जो फील है, तो डेफिनेटली वो लाइव देखना है मुझे
सो वापस coming back to the podcast, ये सवाल है थोड़ा सा ट्रिगरिंग है, मतलब आपके लिए भी है और जो लोग देख रहे हैं उनके लिए भी हो सकता है। सो यूजुअली क्या होता है कि जब आप काम करते हो, आपको लगातार काम मिलता है, कुछ ऐसे फेज़ आते हैं लाइफ के, उसके बाद एकदम से ग्राफ ऊपर जाता है, फिर एकदम से डाउन से नीचे आ जाता है। तो वो वाला जो फेज़ है वो आपने भी कभी ना कभी फेस किया होगा लाइफ में, तो उस फेज़ के बारे में बताइए आप थोड़ा कि वो आपने कैसे काटा।
डेफिनेटली। वेल, हाँ, ये जो एक सिचुएशन है वो एक एक्टर की लाइफ में काइंड ऑफ रहती ही रहती है कि आपको जब काम मिल रहा है तो back to back you are working on projects, जब नहीं है या थोड़ा सा भी सटल हुआ या हुआ तब उस टाइम में आप क्या करोगे, तो that depends. तो जब कभी काम नहीं होता है तब देर आर फ्यू थिंग्स की सेम चीज़, जैसे कि मैंने बोला था कि be on the floor.
हाँ।
Let's just say कि अभी आपको in front of the camera काम करने का मौका नहीं मिल रहा है, तो you find out, maybe you start jamming with cinematographers, good photographers, meditation, yoga join कर लो, कीप सरप्राइजिंग योर सोल।
with new techniques, new skills, it could be anything. तो ये एक रीज़न हो सकते हैं कि आप ऑन फ्लोर किसी भी एक रीज़न से रहो, क्योंकि एट द एंड हेल्प आपको वो एज एन एक्टर करेगा ही करेगा, चाहे वो कोई नया स्किल हो, चाहे वो कोई नया क्राफ्ट हो, इट कुड बी एनीथिंग. आपको लग रहा है कि यार मैं गा नहीं सकता हूँ, कोई बात नहीं, एक बार सिंगिंग क्लासेस ट्राई करके देख लो। तो मुझे ये लगता है कि मेंटली फुल चार्ज रखने के लिए you need to keep inventing yourself if you are an artist. तो ये एक मूल मंत्र हो सकता है। जब आपके पास काम नहीं है तब अपनी नेगेटिविटी और अपने माइंडसेट और सबको बैलेंस और काम रखने का।
तो जैसा कि आपने शुरू में बताया कि आपने सीरियल्स में काम किया है, आपने एड्स में काम किया है, तो अब हम बात करते हैं अबाउट द एक्टिंग टेक्निक्स। तो कुछ एक्टिंग टेक्निक्स के बारे में बताइए और आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा वो बताइए थोड़ा।
जैसे ही आपने बोला एक्टिंग टेक्निक्स, वो एक अलग ही हैवीनेस आ जाती है अंदर से।
हम्म हम्म।
Well, acting techniques, I try my level best कि मैं इसको डिस्क्राइब कर सकूं, बट ये एक ऐसी चीज़ है जिसको एग्जैक्ट वर्ड में डिस्क्राइब करना is very difficult.
Right right, practical का है क्योंकि।
I the very first thing I say कि acting is more about practical knowledge, less about theory.
Right.
एक बेसिक सा जो फंडा होता है, क्योंकि एक एक्टर अपना दिमाग, दिल, शरीर, आवाज़, मन, इसका जितना ज़्यादा प्रैक्टिस इस्तेमाल नहीं करेगा ना, तब तक उसे समझ में आएगा नहीं कि वो फर्स्ट ऑफ ऑल रियल में किस तरह का इंसान है, सेकेंडली उसके इमोशंस कब, कैसे, कहाँ, किस चीज़ से ट्रिगर होते हैं।
हाँ हाँ।
मतलब मैं ये मानता हूँ कि मैं अभी आपके सामने बैठा हूँ तो मेरा ये पैर भी किस रीज़न से हिल रहा है वो भी मेरे माइंड में एक बार क्लियर हो जाना चाहिए कि might be I am doing a podcast, क्या मैं दो सेकंड के लिए लो कॉन्फिडेंट हुआ हूँ क्या, उस वजह से मेरा पैर शिवर किया क्या। तो एक्टिंग में भी आपका दिल दिमाग इस लेवल पे आपको ले जाना पड़ेगा। थ्योरेटिकल नॉलेज होता है, थ्योरेटिकल नॉलेज के बारे में मैं अगर बात करूँ तो जैसे स्टेनलावस्की की बुक है एक्टिंग की, और कैरेक्टराइजेशन होता है, कैरेक्टराइजेशन के कुछ बारह पॉइंट्स होते हैं, वॉइस मॉड्यूलेशन की ज़रूरत पड़ती है जहाँ पे आपकी बॉडी के अंदर पांच रेजोनेटर है, वहाँ से अलग अलग तरह की वॉइस निकलती है।
हम्म।
तो ये सब थ्योरेटिकल नॉलेज तो है, बट ये आप हज़ारों दफ़ा अपने ऊपर अप्लाई करते हो तो आपको अपना एक रिदम समझ में आता है कि बॉस आ, मेरी भारी आवाज़ अच्छी है या पतली आवाज़ अच्छी है, मेरा रोना is a strong emotion, या मेरे से कॉमेडी हो पा रही है कि नहीं हो पा रही है। ये सब ट्रेनिंग जब आप तराशोगे ना अपने आप को खूब, हर एक मिनट हर एक सेकंड, चाहे वो प्रोफेशनली शूट हो, तब भी आपको समझ में आएगा कि यार मैंने कितना शिद्दत से सीन किया है या इसको मैं कितना शिद्दत से कर सकता था। तो ट्रेनिंग तो नेवर एंडिंग प्रोसेस है। और मुझे तो ये रियलाइज़ हुआ है कि मैं लाइफ में अपना बेस्ट शॉट भी दे के आऊँगा ना, बट आने के बाद का थॉट यही रहेगा कि और भी अच्छा हो सकता था।
हो सकता, हाँ, राइट।
तो ये एक्टिंग तो नेवर एंडिंग चीज़ है, और स्पेशली इसकी ट्रेनिंग। और ट्रेनिंग में जैसे after a certain time acting is all about emotions, right?
हाँ, हाँ, राइट।
जैसे मेरा पर्टिकुलर ये मोमेंट ऑफ रियलाइजेशन रहा है कि मैं जब अपने एक्टिंग वाले जोन में नहीं हूँ तो भी emotionally I am highly charge.
अच्छा।
उसमें खुद के इमोशन तो ठीक है, बट सामने वाले इमोशन से भी मेरे को बहुत लेना देना होता है।
हाँ।
ये लड़ रहे हैं तो क्यों लड़ रहे हैं, यार ये कपल है तो ये हाथ उठा रहा है इसके ऊपर, ये गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड है तो दे आर माइट बी अभी थोड़ा नॉट उस जोन में, बट मैच्योरिटी से ही काम लेना पड़ता है।
लड़ रहे हैं, हाँ।
तो मैं बहुत लॉजिक और रीज़न ढूंढता हूँ।
अच्छा।
तो उसके पीछे की एक सिंपल सी कैलकुलेशन है कि आ, मैंने कहीं से सीखा है कि भगवान कृष्ण कहते थे कि हर कर्म करने के पीछे का इंटेंट आपको पता होना चाहिए, फिर चाहे वो दुनिया को गलत लग रहा है ना, लेकिन वो कर्म आपने जिसके साथ किया है ना उसको भी गलत महसूस नहीं होगा। तो वैसे ही एक एक्टिंग है, हर इमोशन के पीछे एक इंटेंट है। तो वो अगर आपके माइंड में क्लियर है, बेसिकली पर्सनली मैं ये मानता हूँ कि रियल लाइफ से एक्टिंग का बहुत लेना देना है। एट द एंड इमोशंस को ही समझना है ना आपको। घर के अंदर लड़ाई का माहौल चल रहा है, वो किस लाइन से ट्रिगर हुआ है कि वो इमोशन इस लेवल पे जा रहा है। तो अगर आपने वो सीन देख लिया ना, तो वो स्पार्क जब कभी आपको ऐसा सीन करने का मौका मिलेगा ना, वो थॉट जैसे ही आपके माइंड में आएगा ना, वो स्पार्क आपको मिल जाएगा,
हाँ, कि सेम चीज़ ऐसी हुई थी तो अब यही करनी है।
एक रेफरेंस आपके पास रहता है।
राइट।
प्लस जैसे कि मैंने बोला कि एक्टर अपने आप में एक इंस्ट्रूमेंट है,
हम्म, हम्म, राइट।
तो आ, जैसे अब मैं औरों का नहीं बता सकता हूँ कि क्या प्रोसेस है क्या नहीं है, सेम चीज़, क्योंकि खुद को समझना है।
खुद को संभाल।
तो मेरी ट्रेनिंग की जब बात आती है या when it comes to performance, मेरे को मेरा इमेजिनेशन बहुत हाईली एक्टिव है।
अच्छा।
तो मेरे को आप जैसे ही अभी बोलोगे कि लव आपको दस सेकंड बाद ये सीन करना है, चालू मेरा दिमाग खट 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 सारे थॉट्स ऑन है, उसमें से मैं पिक कर लूँगा कि यार ये यहाँ से मुझे ट्रिगर मिल रहा है, this could be a starting point, और मिल गया।
अच्छा, चलो दस सेकंड तो आपने सोच लिया होगा, कुछ करके दिखाओ। आ, आप पॉडकास्ट पर आए, मैं आपको सीन देता हूँ, आप पॉडकास्ट पर आए हो, आप काफ़ी खुश हो, तो आप इसको एक्सप्रेस करो ताकि हमारा जो पॉडकास्ट है उसकी मार्केटिंग हो।
वेल, पॉडकास्ट पे मैं एक्चुअली भी खुश हूँ। उसका रीज़न मैंने आपको बोला है और मैं सबको खुल के बताना चाहता हूँ कि this is my first podcast ever. तो एक एक्टर को जब कभी भी ऐसी अपॉर्चुनिटी मिल रही है, specially the person like me, मतलब मैं दो दिन पहले से हाईली चार्ज था कि आज मुझे पॉडकास्ट करना, और मैं अपने उस जोन में आया कि बॉस मुझे एज एन एक्टर आज जाना है।
हम्म। अरे वाह,
तो एज I said कि मुझे वो प्रोसेस बहुत पसंद है, तो ये स्पार्क मिला कहाँ से मुझे? पॉडकास्ट से। सेकेंडली, पॉडकास्ट अभी मैं करूँगा या नहीं ये मेरे माइंड में भी नहीं था, क्योंकि according to the which kind of profile you are maintaining, whether you are getting a chance और not, but आपने मुझे अपॉर्चुनिटी क्रिएट करके दी तो मैं फ़ैन हो गया आपका।
अरे वाह,
तो ये पॉडकास्ट तो एक्चुअली भी मैं दिल से खुश हूँ कि जिस तरह की स्टोरीज आप कवर कर रहे हो, it's a very humble and unique thing कि बॉस एक्सपीरियंस के दम पे भी एक दुनिया है जहाँ पे बहुत सारे किस्से खड़े हैं।
सिर्फ सिर्फ ग्लैमर ही नहीं है, एक्सपीरियंस भी है।
करेक्ट। तो जर्नी में सक्सेस होना is a moment, but process में अगर इंटरेस्ट ले रहे हैं जैसे, तो प्रोसेस में आपने इंटरेस्ट लिया है, द काइंड ऑफ stories.
Right right right, process. वो एक कहावत है ना कि आ, शायद एस्पिरेंट्स का है डायलॉग है शायद आ, कि मेहनत कोई नहीं देखता है, everyone sees result, pass हुए या फेल।
Correct, fail.
अगर फेल हुए तो वही वाली बात है कि मेहनत नहीं की, बट हमारा वो है कि हम मेहनत भी दिखाएंगे और वो भी चीज़ दिखाएंगे।
तो अभी जैसे मुझे रियलाइज़ हुआ, जैसे ही the moment you asked me कि पॉडकास्ट पे आके ये एक्ट करके दिखा, मैं ब्लैंक था।
हाँ हाँ, आपको आपको आइडिया भी नहीं था कि ये आ सकता है।
मैंने नहीं, मैंने जो भी मेरे दिल में चल रहा था इस पॉडकास्ट को लेके सिर्फ आपके सामने वो बोला। तो this is how it goes कि नेचुरल uh, निकालना है, सीन की रिक्वायरमेंट है कि एक्चुअल में भी अंदर से जो फील हो रहा है।
हाँ
ऐसा बोलते हैं कि एक्टिंग की ब्यूटी वही है
हाँ हाँ, जो नेचुरल है।
कि let it come, let it flow.
Right,
तो फर्स्ट ब्यूटी वही है, जैसे I was very natural. अभी जब आपने मुझे पूछा, मैंने इनफैक्ट एफर्ट भी नहीं लिया कि मुझे एक्ट करना है, जो भी मेरे दिल की बात थी सिर्फ वो बोली।
हाँ,
सेम साइड होता है, it depends on scene, on character, which kind of director you are working with, सबका एक अपना प्रोसेस है।
प्रोसेस।
तो एक एक्टर को अपने सारे इस इंस्ट्रूमेंट की सारी रिदम जानते हुए जल्दी से उस माहौल में ढल जाओ, इतना ट्रेन होना चाहिए I think.
इसी से रिलेटेड इंस्ट्रूमेंट्स की हमने काफ़ी बात करी। अभी मैं काफ़ी टाइम से आपको नोटिस कर रहा हूँ, आपके जो हाथ में है अंगूठियाँ आपने पहन रखी है, कान में भी आपने कुछ कुछ पहन रखे हैं, तो इसके पीछे कुछ है या आपने ऐसे ही पहन रखा है, या इसकी एनर्जीज है कुछ जिसकी वजह से आज आप यहाँ आए?
एनर्जीज, <laughs> हाँ डेफिनेटली वो एक रीज़न है। एनर्जीज uh, मैं मानता हूँ, चाहे वो किसी भी फॉर्म में हो।
हम्म
I am a strong believer कि इस वर्ल्ड uh, में, इस दुनिया में एनर्जी एग्जिस्ट करती है, चाहे वो भगवान हो, चाहे वो पेरेंट्स की ब्लेसिंग्स हो, चाहे वो फ्रेंड्स की बॉन्डिंग हो, ये these all are the very life things in life, इनका महत्व होता है।
बिल्कुल right.
तो यस, समवेयर समहाउ एस्ट्रोलॉजी में भी I won't say कि मैं हार्ड कोर फॉलोवर ही हूँ या, बट they exist, मैं मानता हूँ hundred percent,
ten percent आप मान लेते हो।
more than ten.
अच्छा, तो बताइए क्या क्या पहना है आपने, थोड़ा सा हमारी ऑडियंस को भी पता चलेगी कुछ success rates है इसमें कुछ।
यस, detail detail version. Well, the first one is yellow sapphire, जिसको हम पुखराज बोलते हैं, and the second one is Firoza, this is a Turkish Turkish stone, और ये बहुत ही सिंपल लॉजिकल स्टोन है।
Okay
This is to enhance your creativity and to keep yourself positive.
okay
And this moti I am wearing just to enhance my moon side.
okay
ऐसा आप बोलते हैं कि एक आर्टिस्ट की मून साइड स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए, मून का लेना देना आर्ट से होता है, कला से होता है, तो या this is the reason.
ओके और कान में?
ये तो नॉर्मली मैंने बनवाया, there is no astrological reason.
सो, जैसा कि आपने शुरू में बताया था कि आपको डिकेड ऑफ एक्सपीरियंस है, और मैं एक फाइनेंस गाय हूँ तो मुझे नंबर्स का थोड़ा ऐसे अच्छा लगता है पूछना और लोगों को ट्रिगर करना भी मेरे को काफ़ी पसंद है। तो अगर हम बात करें आर ओ आई की, return on investment in the last ten years, तो वो क्या रहा?
Oh my God,
<laughs>
return of investment, well किस तरह का करियर आप चूज़ कर रहे हो, आपका फील्ड क्या है, वो बहुत डिपेंड करता है। मतलब यहाँ पे आई से कि एक फिल्टरेशन आ गया है, क्योंकि I am trying my hands and dedication into acting.
Okay
तो एक एक्टर की लाइफ में आई थिंक बल्क में काम करना is first priority. First he will build his profile, then he will look into finances. तो एक एक्टर का फर्स्ट फोकस तो ज़्यादा से ज़्यादा प्रोजेक्ट करना होता है और अपने आप को उस लेवल पे सेट करना होता है कि उसके बाद he can talk to the industry in terms of finance. But still return of investment I will say कि मेरी आ, मेरा आंसर बहुत डिफरेंट होगा इस पर। एक्चुअली मैं ये मानता हूँ कि आ, कितना नॉलेज टुवर्ड्स लाइफ और towards your field, the actual real knowledge, a reality check.
ओके। hmm. हाँ, ऊपर ऊपर से बात।
एक्टर मुझे बनना है, ऊपर ऊपर से बात नहीं, मुझे एक्टर बनना है, लेकिन इस दस साल के सफ़र में कितना मैंने अचीव किया है, क्या मेरी मिस्टेक्स रही है, और मेरे फ्यूचर में अपने आप से मैं कितना प्रॉमिसिंग साउंड कर रहा हूँ
हम्म। हाँ हाँ हाँ, राइट राइट,
कि पाकेर में मैं उस ख्याली पुलाव में तो नहीं हूँ कि एक दिन एक फ़ोन आएगा और मेरी ज़िंदगी बदल जाएगी।
बदल जाएगी, हाँ, रातों रात से,
वो फार्मूला मैंने अपने साथ अप्लाई किया ही नहीं है, क्योंकि वो एक्सपेक्ट आप कर ही सकते हो। मैं तो बोलूँगा एक परसेंट भी नहीं करना चाहिए, अनप्रिडिक्टेबल है।
क्योंकि बहुत अनप्रिडिक्टेबल है।
तो मोमेंट ऑफ रियलाइजेशन, इस वर्ड को जैसा कि मैं बार बार बोल रहा हूँ, ये मेरा हार्ड कोर मूल मंत्र है। तो मेरा return of investment is completely different. मैंने through out the acting process में, एक अच्छे एक्टर बनने के प्रोसेस में, हाँ, एक अच्छी लाइफ को जीने का ट्राई किया है। तो वो मुझे कहीं ना कहीं एक लगता है कि सेम चीज़ एक अच्छे इंसान बनने के प्रोसेस में मैं हूँ, which is a good thing. Second thing, real life और एक्टिंग लाइफ का कनेक्शन बहुत ज़्यादा है।
हाँ हाँ हाँ, राइट।
तो मैं I am fortunate enough और मैं thank God literally कि surroundings when it comes to family, friends, childhood friends और कॉलेज फ्रेंड्स, आपके प्रोफेशनल uh, काम के सारी नेटवर्किंग के लोग, मेरी सराउंडिंग्स बचपन से लकीली मुझे बहुत अच्छी मिली है, जो कि बहुत रियल और पॉजिटिव रही है। तो मैंने लिटरली लोग कमाए हैं लाइफ में,
हम्म, हम्म। यही है सबसे बड़ा investment, return on investment.
Return on investment, चाहे फिर वो फ्रेंड्स हो, दस तरह के अलग अलग फ्रेंड्स है, काम के हो गए, कॉलेज के हो गए, होम टाउन के हो गए।
हम्म।
और मैं मेरी लाइफ में काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस पे रहा भी हूँ और मैं बहुत छोटी उम्र में अपने घर से निकल गया था पढ़ाई के लिए। टेंथ में I came to Udaipur, I did my schooling from Central Academy. उसके बाद ट्वेल्थ करने के बाद मैं इंदौर चला गया था अपनी ग्रेजुएशन के लिए। और फिफ्थ क्लास में भी मेरे घर वालों ने ट्राई किया था, बट मैं हॉस्टल में रह नहीं पाया था।
अच्छा,
तो आ, मेरा रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट यही है कि मैंने लाइफ में बहुत अच्छे लोग कमाए हैं और लाइफ को समझने के एक अच्छे प्रोसेस में मैं इन्वॉल्व हुआ हूँ। इस चीज़ को मैं दिल से मानता
तो ये तो आपने बात कर दी रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट।
हूँ। यस,
अब सेकंड ट्रिगरिंग क्वेश्चन ये है, what if this plan doesn't work, so what's your plan B?
Plan B B I keep plan B by my choice.
Okay.
मेरे मन की आवाज़ होगी तो ही मैं प्लान बी पे जाऊंगा, और मेरा इंटरेस्ट होगा ऑब्वियसली तो मैं एक प्लान बी लेके आऊँगा खुद से, ये मेरा मानना है।
हाँ।
तो प्लान बी का ऑप्शन है लाइफ में, बट जैसा कि, अ, एक वो लेसन मिला हुआ है ना कि प्लान बी अगर होगा तो ए इम्पैक्ट होगा एक्चुअली भी, बट मैंने मेंटली अपने आप को इतना स्ट्रांग बना रखा है कि मतलब ज़्यादा बड़ी बात, छोटा मुंह बड़ी बात नहीं बोलूँगा, लेकिन हाँ इस लाइफ में एक्टिंग से तो मेरा लेना देना है, एक्टिंग तो यहाँ है, कहीं नहीं जा रही, चाहे वो किस मुकाम तक जाती है अपन, बट एक्टिंग है दिल में है वो।
हाँ हाँ हाँ। है।
तो एक्टिंग तो नो ऑप्शन रखा ही नहीं है, देयर इज़ नो विंडो। तो प्लान बी भी एक्टिंग के साथ साथ इस फील्ड से मिलते जुलते देर आर फ्यू इम्पैक्ट्स, जैसे I love fashion, yes मुझे, हाँ तो एक चीज़ है कि मुझे कपड़े का बहुत शौक है, और शौक सिर्फ पहन के एक होता है ना शो ऑफ, वो वाला नहीं, कलर्स, डिज़ाइनिंग, फिटिंग्स, एक दिमाग में वो चलता है कि there should be something like this, ये कलर होना चाहिए।
okay. हाँ, वो तो दिख रहा है आपका। हाँ हाँ हाँ। विजुअल मर्चेंडाइजिंग।
तो एक्टिंग करियर के साथ साथ in future definitely I would love to open a clothing brand, जब कभी भी मौका मिलेगा, ऐसा एक दिमाग का थॉट तो है, तो होप फॉर द बेस्ट। और currently I came to introduce with one new thing.
हम्म, बिल्कुल।
My uncle is into lab grown diamond business.
Okay.
या तो it's all about designing lab grown diamond jewellery.
हाँ हाँ।
तो ये एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ लगी मुझे। तो currently I am working on this, और मैं डिज़ाइनिंग और सेल्स पार्ट देख रहा हूँ। और इस फील्ड को भी काइंड ऑफ यस करने का ऑप्शन इसलिए है कि ये भी बहुत ग्लैमरस फील्ड है।
ग्लैमरस है, राइट राइट राइट।
तो अगर अपन established, so called established actor की भी लिस्ट देखते हैं, तो एक actor after a certain time कहीं ना कहीं जाके किसी ना किसी बिजनेस में इन्वेस्ट करता है।
हम्म। हाँ, खुद की ब्रांड डालता है। हाँ, राइट राइट।
तो डायमंड में भी देर आर मेनी।
हाँ हाँ।
तो ये ग्लैमरस फील्ड भी है, प्लस एक कनेक्शन है डायमंड और फिल्म इंडस्ट्री।
क्या पता आप ऐसा क्लोथिंग निकाल दो जिसमें डायमंड लगे हो, है ना?
करेक्ट। और डायमंड इंडस्ट्री और फिल्म इंडस्ट्री का एक कनेक्शन है।
ओके।
एक टाइम था कि more than half of the producers diamond merchant हुआ करते थे फिल्म इंडस्ट्री के।
हाँ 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 हाँ, ठीक।
तो एक नेटवर्किंग है, एक मिक्स जेलअप है, तो why not. Plus my uncle is supporting me like level best, तो एक अच्छा ऑप्शन लगा मुझे। तो अभी I am just trying my hands, बाकी acting is always on the top, yes any time.
First वाले।
तो अब हम बात करेंगे कि जो आपका अपकमिंग कुछ प्रोजेक्ट्स हैं आपके, अ, जो आपकी जो कोर है, जो आपके दिल से निकलती है एक्टिंग, उससे रिलेटेड।
डेफिनेटली मैं कुछ चीज़ों पे काम कर रहा हूँ। वेल, इतना खुल के शायद नहीं भी बता पाऊँ, बट
फिर भी आप बता सकते हैं, क्या पता कोई आपको यहीं से कुछ मिल जाए या कोई प्रोड्यूसर आपको देख रहा हो तो अभी आपको उठा ले।
डेफिनेटली आई विश। तो पाइपलाइन में तो there are many things, might be कुछ म्यूज़िक वीडियोस का भी प्लान कर सकते हैं।
ओके,
और अभी uh, मैं जिस तरह का कंटेंट टारगेट कर रहा हूँ जो uh, मैं खुद प्रोड्यूस भी करूँगा, जैसा कि uh, दो शॉर्ट फिल्म भी मैंने प्रोड्यूस की, तो वो भी
थोड़ा सा उन शॉर्ट फिल्म्स के बारे में बताइए।
या मैंने कोविड के बाद में अपने खुद का प्रोडक्शन रजिस्टर किया, लवकुश पिक्चर्स।
अच्छा।
और उसका रीज़न ये था कि लॉकडाउन के बाद में the kind of appreciation short film को ओ टी टीज़ दे रहा था, तो वो एक स्पार्क था कि this could be the way.
हाँ हाँ, Right right.
एक शॉर्ट फिल्म बनाने में एक अच्छी टीम लगती है इनिशियली, एल्स फाइनेंशियल करेक्ट
हम्म। कॉस्ट्यूम लगती है, लाइटिंग लगती है, मेकअप लगता है, बहुत कुछ लगता है।
बहुत कुछ लगता है। तो आ, आपके पास इतना बैकअप तो होता है आई थिंक कि इतनी टीम तो होती है कि आप एक शॉर्ट फिल्म बना लो।
बना सकता, हाँ।
तो मैंने बोला कि सेम थिंग, एक छोटा सा कैमरा चाहिए होता है, तो चलो शॉर्ट फिल्म के लिए तो कैमरे उठा ही लिए जाए।
कैमरा चाहिए। हम्म।
तो ये एक थॉट था। उसके बाद मुझे ओ टी टीज़ का एंटायर प्रोसेस समझना था कि ये हाउ दिस बिजनेस रन्स, तो वो भी uh, बिना प्रोडक्ट के मैं I won't be able to understand, उसके लिए एक प्रोडक्ट होना ज़रूरी था।
अच्छा। right. ठीक है, हाँ।
और शॉर्ट फिल्म अगर हम बना रहे हैं और वो ओ टी टीज़ अप्रिशिएट कर रहे हैं, तो उसमें खुद ही एक्टिंग करेंगे और खुद ही अगर क्लिक होता है तो ओ टी टीज़ तक एक अपना प्लेटफॉर्म क्रिएट होगा।
हाँ। हाँ। काम हम्म, हम्म।
तो ये दो तीन मेजर थॉट थे। फिर मैंने दो शॉर्ट फिल्म प्रोड्यूस की और एक शॉर्ट फिल्म का नाम है CLIMAX, जो कि अभी करंटली एम एक्स प्लेयर पे आ चुकी है। यस। और CLIMAX एक बड़ी ही नॉर्मल सा क्राइम ड्रामा है। आ, तीन दोस्त की ग्रीड के पीछे अपनी एक कहानी है। और CLIMAX मैंने एक नोन डायरेक्टर के साथ ही बनाई है, जिनकी हॉटस्टार पे क्राइम नेक्स्ट डोर करके एक वेब सीरीज़ है, तो उनके साथ भी मिलके एक प्रोजेक्ट बनाया है। एक फिल्म मैंने बनाई है that is completely an experimental film for my for me and for my entire team. और वो एक काइंड ऑफ मेरी प्रोड्यूसिंग की स्कूलिंग हुई है।
अच्छा,
तो वो फिल्म है, it's on ayahuasca, D M T. It's D M T is a psychedelic drug.
थोड़ा एक्सप्लेन कीजिए।
तो वो सारे साइकेडेलिक इफेक्ट्स इम्पैक्ट है उस फिल्म में। और इंदौर में ही शूट हुई है वो पूरी फिल्म, क्योंकि अपने इनिशियल डेज से जो मेरी मेन जो टीम है that is completely from Indore, सब है अभी मुंबई में करंटली।
okay.
तो उस मूवी के लैंडस्केप्स, फ्रेम्स बहुत सुंदर है, नो डाउट, बट कंटेंट थोड़ा डिफरेंट है वो।
ओ,
और CLIMAX एम एक्स पे जाने का रीज़न इसलिए है कि ओ टी टीज़, आप कोई भी कंटेंट क्रिएट कर रहे हो तो you need to understand audience mind, डिमांड क्या।
हाँ, डिमांड क्या चल, हाँ।
नो डाउट मेरा प्रोडक्ट दिल से लगा हुआ बहुत दुनिया का आठवां अजूबा हो सकता है कि मैंने मैंने तो ये दिल से फिल्म बनाई है, बट प्रोबेबली पब्लिक उसको एक्सेप्ट नहीं करे, वो उनका मूड है।
हाँ हाँ हाँ, राइट। हम्म हम्म। नहीं करती है, हाँ। हाँ, सही बात है।
तो आपको पब्लिक का माइंडसेट भी पढ़ते हुए किस तरह का कंटेंट क्लिक हो रहा है ये भी बहुत समझना ज़रूरी है, जो कि ओ टी टी इसकी प्रायर लिस्ट में होता है कि which type of content you are giving them, वो कितना ट्रेंडी है, कितना ईजी है, कितना ईजी टू अंडरस्टैंड है, कितना कन्विंसिंग है।
अरे हाँ।
तो वो एक बड़ी ही सिंपल साधारण सी फिल्म थी, तो वो काफ़ी जल्दी क्लिक कर गई। इनटू द माइंड भी शॉर्टेड टीवी करके एक ऑनलाइन पोर्टल है, उस पर अवेलेबल है।
OTT platform.
हाँ, और short film of the month में नॉमिनी भी हुई थी।
ओके। अरे वाह।
यस। और इनटू द माइंड को लेके इन फ्यूचर भी कुछ और पिचिंग प्लान्स हैं मेरे, तो ये दोनों फिल्म फ़िलहाल ऑफिशियली अवेलेबल है, तो बिल्कुल जाके देख सकते हैं कोई भी। और फ्यूचर में जैसा कि मैं आपसे डिस्कस कर रहा था, म्यूज़िक वीडियोस का भी हमने प्लान किया है, बट म्यूज़िक वीडियोस भी ऐसा नहीं है कि मेरा बैक टू बैक कुछ लॉन्ग ही प्लान है।
हम्म।
काइंड ऑफ सेम चीज़, प्रोफाइल बिल्डिंग, एक अच्छा एक दो या तीन मैक्स टू मैक्स, या क्या पता म्यूज़िक वीडियो भी एक अपना वो ट्रायल एंड एरर वाला चेक है, कितना क्या सेट करेक्ट, क्या हिट बैठ रहा है।
हाँ हाँ। हम्म। सब करके देखो कौन सा हिट हो जाए।
तो म्यूज़िक वीडियोस अभी तक लॉक इसीलिए नहीं किए थे, बट डेफिनेटली म्यूज़िक वीडियोस का प्लान है इन फ्यूचर। और कहीं कुछ लिखाई चल रही है एक स्क्रिप्ट की भी, तो वो भी मतलब एक वो होता है कि आपने इतना समय जिस जब इस चीज़ को दिया है तो, और एक्चुअली ये एक बहुत ही डिटेल्ड प्रोसेस भी है।
ओके। हम्म।
हॉलीवुड के अंदर कई ऐसे ब्रिलियंट एक्टर्स हैं जिन्होंने अपने करियर की शुरुआत ही इस स्टाइल में की थी कि हमारी स्टोरी हम खुद लिख के लाएं। Now they are looking for only producers. तो एक एक्टर एक बहुत ही खूबसूरत कहानी में अपने आप को खुद ही देख पाएगा। तो चल रहा है, ऐसी भी कुछ कोशिश चल रही है, तो let's see,
क्या पता अभी कोई सुन के आपको mail कर दे।
you never know, let's see. तो इस तरह के काफ़ी फ्यूचर प्लान्स है, प्लस ऑडिशन का अपना एक विंडो ही है जो ऑलवेज ओपन रहता है, ऑडिशंस आते हैं, बना के भेजना, मीटिंग्स, एवरीथिंग।
हम्म।
और ट्रेनिंग पार्ट भी स्टिल ऑन, जब कभी लगता है कि थोड़ा सा जंग लग गया है तो जाया जाता है, चाहे वो एक साल हो, एक महीना हो, दो महीना हो, एनी टाइम।
हाँ, तो उसको वापस, सही बात है, ऑयलिंग करनी पड़ती है उसकी।
तो इट्स अ नेवर एंडिंग चीज़।
सो थैंक यू लव भैया for coming to this podcast. और जाने से पहले मैं चाहूँगा कि हमने अभी लगभग 75 एपिसोड्स कर लिए हैं और on behalf of team अRAB TALKS और हमारे जो प्राउड इन्वेस्टर्स हैं उनकी तरफ से एक हम आपको देना चाहेंगे ये सोविनियर।
अरे love, thank you,
और
so good, thank you.
और मैं चाहूँगा कि जो भी हमारी ऑडियंस देख रही है आप उनको एक मैसेज दें ताकि उनकी भी लाइफ आपके जैसे हो और उनको भी यहाँ तक आने का मौका मिले। और आपको कैसा लगा इस पॉडकास्ट पर आने के बाद?
Definitely. Well, first of all, thanks for having me here. Thanks for calling.
Thanks for coming.
No, but the kind of opportunity you are giving to the people or the kind of content you are covering, na, I'm your huge fan, man.
अरे वाह,
तो it's a very good thing, Anant. और आपका नाम मुझे बहुत पसंद आया है, एक हैवीनेस जो है आपके नाम में।
अरे वाह,
और शो पे आके मुझे बहुत अच्छा लगा और literally I felt very positive and peaceful after many days.
अच्छा,
कुछ ऐसा यहाँ पे आके लगा मुझे, और वाइब भी यहाँ की बहुत प्योर है। तो जहाँ प्योर वाइब मुझे मिलती है फिर वो चीज़ें अंदर से आती है। तो शो पे आके मुझे बहुत अच्छा लगा, आपसे मिलके मुझे बहुत अच्छा लगा, और amazing work you are doing in this age at this stage and in this city specially.
अरे वाह, thank you, thank you so much.
तो it's a very good thing and I will say this thing on screen कि उदयपुर के अंदर अनंत भाई जो काम कर रहे हैं ना, दिल से I am your huge fan boy.
अरे वाह, थैंक यू।
तो बहुत मज़ा आया मुझे शो पे आके, लवली। एडवाइस देने लायक हो गया हूँ क्या मैं?
हाँ हाँ, काफ़ी काफ़ी जो भी उस चेयर पे बैठता है वो एडवाइस तो ज़रूर देता है।
वेल, एडवाइस मैं यही दूंगा कि कीप ह्यूमैनिटी अलाइव। ये चीज़ मैं हमेशा बोल रहा हूँ। ज़िंदगी बहुत सिंपल और खूबसूरत है, जियो दिल से, और दिल से इंसानियत निभाओ, ज़िंदगी जीने का मज़ा वैसे ही आ जाएगा।